हरेक्षन दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आज आधुनिक युग है और हर जगे हर तरफ टेक्नलोजी है सुबह उठने से लेकर के रात को सोने तक 24-7 हमारे साथ में टेक्नलोजी हर सेकेंड हर शन जोड़ी रहती है और पूरे भारत वर्ष में ऐसी कोई जगे नहीं है जो कि टेक्नलोजी से अचुती हो बड़े-बड़े शहर विक्सित हो रहे हैं बड़ी-बड़ी खेतियों के लिए नए-ने उपकरण मार्केट में आ रहे हैं और उसके साथ ही मतलब यह कहा जा सकता है कि बाहरत का ऐसा कोई भी शेत्र नहीं है जो कि टेक्नलोजी से अचुता हो लेकिन आज हम आपको एक बहुत ही विशेश जगे के दर्शन करवान दस किलोमेटर की दुरी पर एक बहुती भव्य बहुती सुन्दर बहुती शांत जगे पर हम हैं इस जगे का नाम है नंदग्राम और इसकौन के द्वारा यह जगे डवलप की गई है यहां पे एक इसकौन मंदिर भी है लेकिन आपको विशेशताओं की अगर मैं बात करू इस जगे की सबसे खास विशेशता यह है कि यहां एक पूरा गाउं है जहां लगबग 80 से ज़्यादा लोगों की आबादी है और वो सबी लोग इसकौन के भक्त हैं उसमें एक और खासे जोड़ते वे बताना चाहूंगा कि पूरे गाउं में बिजली नहीं है मोबैल का को कोई मशीनरी का उपयोग किया जाता है यानि कि बाहरी वातावन से और वरतमान समय का जो टेक्नलोजी वाला एन्वायरमेंट है उससे यह गाउं बिलकुल अचुता है उसके बाद भी आप देखेंगे इस गाउं में शांती और संतुष्टी का इतना परम माहूल है कि बस ही बनता है तो चलिए हमारे साथ में आपको विजिट करवाते हैं एक बहुत ही इस्पेशल जगे और साथ में दर्शन करवाते हैं बहुत ही भव्य और इस्पेशल इसकौन मंदिर के तो दोस्तों यह है नंदगराम का बोड़ और यहां से आगे चलने पर यह जो रस्ता आ हैं यहां से हम पहुंचते हैं नंदगराम में यह गाओं शुरू होता है और यहां भार आप देख सकते हैं वाहन पार्किंग है उसका एक बहुत ही खास रेजन है कि गाओं के अंदर किसी भी तरह का कोई भी साधन कोई भी वाहन ले जाना बिलकुल अलाउ नहीं है दोस्त अलग जगह है यहां के जो लोग हैं यहां क्या जो रहन सैन है यहां के जो तौर तरीके हैं वो आज की दुनिया से बिलकुल अलग है यहां आप देख सकते हैं काफी सारे घर हमें देखने को मिलते हैं जो कि एकदम ग्रामीन परिवेश पर ही बने हुए हैं सबसे खास बात यह है कि इन घरों को जितना हो सकता है ज्यादा से ज्यादा वैदिक तरीके से बनाने की कोशिश की गई है और यहां से आगे बढ़ने पर गाहों के बिलकुल बीच में पहुंचने पर हमें देखने को मिलता है नंदगराम का इसकौन मंदिर तो चलिए पहले दर्शन करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे यहां का जो इसकौन मंदिर है वो बहुत ही विशेश है पूरा जो मंदिर है उसे एकदम वैदिक तरीके से बनाया गया है और यहीं पर हमें दर्शन होते हैं बहुत ही भव्य और सुन्दर्तम श्री श्री गौर निताईजी के वैसे तो काफी सारे इसकौन मंदिर पूरे भारत वर्श में हैं लेकिन यह मंदिर सबसे अलग और सबसे विशेश है क्योंकि यहां इस मंदिर में लाइट का कोई उपयोग नहीं किया जाता सुबह शाम की आरती के लिए यहां पर दिये जलाए जाते हैं और दियों में होने वाली वो आरती बहुत ही भव्य और बहुत ही मनुरम होती है तो हमारे साथ में बने रही है आपको शाम की आरती के भे आज हम यहां दर्शन करवाएंगे सबसे खास पाई जो हमें लगी इस गाउं में वो यह है कि यहां रहने वाले जो भी लोग हैं उन में से कोई भी व्यक्ति इलिटरेट नहीं है बलकि वो सभी व्यक्ति जो यहां इस गाओं में रह रहे हैं वो सभी बहुत highly qualified हैं और बहुत बड़ी-बड़ी companies से यहां आए हैं यहां वोई प्राचीन समय में बनाए जाने वाले मांडने और तुलसी का एक बहुत ही शानदार पौदा यहां में देखने को मिलता है मंदिर के बिलकुल सामने आगे चलने पर हम पहुंचते हैं इस गाओं के रिशेप्शन पर रिशेप्शन बिलकुल गाओं की तरी से बनाया हुआ है और सबसे विशेश बात जो है वो बताने से ज़्यादा देखने में अच्छी लगेगी देखिए आप यहां इस बोर्ड को पढ़िए तो दोस्तों आप समझी गए होंगे कि इस गाओं में बाहर से आने वाले जो भक्तगन हैं वो अगर मोबाइल लेकर के यहां आते हैं या किसी भी प्रकार का कोई इलेक्ट्रोनिक गैजट यहां लेकर आते हैं तो उनसे इस गाओं की तरफ से रिक्वेस्ट की जाती है कि अपने जो भी गैजट हैं मोबाइल वगएरा उन्हें अपने तक ही सीमित रखें किसी भी व्यक्ति को उन्हें दिखाएं नहीं खास तोर पे बच्चों से उन्हें दूर रखने की यहां पर रिक्वेस्ट की जाती है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बहुत ही शांत माहौल इस गाओं का इस गाओं में कोई भी आदूनिक मशीनरी नहीं है लाइट नहीं है टीवी नहीं है तो उसका एक सबसे बड़ा जो फाइदा मैंने परसनली अनुभाव किया है वो ये है कि इस गाओं के जो लोग हैं वो बाहर की दुनिया से अलग बस सरी कृष्ण की भक्ती में दिन रात लीन रहते हैं और उनके जीवन का एक बहुत ही इसपष्ट लक्षे है और वो है कृष्ण की भक्ती गणना यहां आने जाने वाले जो भी भक्त गण होते हैं जो भी गैस्ट होते हैं उनके लिए कोटेजिस बनाए गए हैं और उसके साथ ये बहुत विशेश बात आपको बता देना चाहूँगा यहां ही से हम आगे बढ़ेंगे तो हमें देखने को मिलता है एक बहुती बड़ा घर जो की बना है बिल्कुल प्राकरतिक तरीके से च्छत के लिए बास इस्तेमाल किये गए हैं बाहर जो पिलर्स है वो भी बास के बनाए गए हैं उसके साथ ही जो फर्ष है उसे जिसे पहले के जमाने में गाउं में फर्ष बनाए जाते थे गोबर से उस तरह बनाए गया है यहां से आगे की ओर बढ़ेंगे तो हम एक बार जानने की कोशिश करेंगे कि इस गाओं में खेती के जो तरीके हैं वो कितने सहज हैं और कितने मिलावटी हैं देखिए लगबक सभी प्रकार की फसलें यहां इस गाओं में उगई जाती है और हमने देखा कि इस गाउं में कोई टेक्टर या कोई भी मशीनरी फसल उगाने के लिए इस्तिमाल नहीं की जाती है और उसके साथ ही कोई भी प्रेस्टिसाइड्स यूजनी किये जाते हैं सब कुछ प्राकरतिक है देखिए आप यहां देख सकते हैं जो खेत हैं उनको जोतने के लिए बैलों का इस्तिमाल किया जाता है और वहीं जो पानी देने के लिए भी गाउं में कोई बनाए गए हैं और उनकोऊं से पानी निकालने के लिए भी बैलों का इस्तिमाल किया जाता है तो दोस्तों यहां आपने देखा मेरे पीछे किस तरह से बेलों के द्वारा खेतों को जोता जा रहा है, यहां कोई टेक्टर या इस तरह की कोई भी मशीन यूज नहीं होती है, बलकि खेती करने के लिए जितने भी संसाधन है, सारे के सारे वैदिक और प्राचिन संसाधनों का यहां पर यूज किया जाता है, किसी भी तरह के कोई प्रेस्टिसाइज यहां पर यूज नहीं होते हैं खेती करने के लिए, बहुत बड़ा फार्मिंग है, काफी बड़ी जगे है, और पूरा का पूरा जो नंदग्राम है, वहां पर हर चीज एकदम नेचुरल है, बिल जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, आप कल्पना भी करते हैं, तो आपको बड़ा असहज मैसूस होता है, कि इस तरह से लोग कैसे रहते होंगे, लेकिन मेरी आपसे रिक्वेश्ट है, आप एक बार इस गाउं को जरूर विजिट कीजिए, यहां का जो टेंपल है, जरूर दर्शन कीजिए, और आपको पता चलेगा कि जिवन में जितने अधिक संसाधन हमने बनाई हुए हैं, बसाई हुए हैं, वास्ताओं में एक सहच जीवन जीने के लिए उतने अधिक संसाधनों के आउशक्ता नहीं होती है, अच्छा आपको बता देना चाहूँग तो दोस्तो अभी हमने यहां पर देखा किस तरह से यहां पर बिल्कुल नैचुरल और एकदम प्राकरतिक तरीके से कहती की जा रही है काफी सारी अलग-अलग फसले विबिन-विबिन मौसमों के हिसाब से यहां पर उगाई जाती है मेरे पीछे यह पूरा फूलों का गार्डन लगाया गया है सेवा में जितनी भी माला जितने भी पुष्प अर्पित होते हैं वो सभी माला और सभी पुष्प यहां इसी गार्डन से बिल्कुल यहीं से लिए जाते हैं यह हम भगवान के परा फ्लार गार्डन है इसमें बहुत सारे फ्लावर्स लगें गुलाब, लीली, पिंक रोज है और हम सब फूल तोड़ते हैं और फिर अभी शाम को भगवान के लिए माला बनती है भगवान के लिए प्रभुजी आप यहां पर फूलों की सेवा करें प्रभुजी के लिए अभी मैं फूल तोड़ हूं यह हमारी खुद की गार्डन है आपने देखा होगा कैसे के लिए हमने देखा एक बहुती विशेश कुवा यह जो कुवा है इसका जल इस्तिमाल होता है मंदिर में और साथ यह आप देख सकते हैं कि यहां का जो बातावन है वो बिल्कुल प्राकरतिक हरा बरा है और यहां आप देखेंगे कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो भ प्रभु सेवा में लग जाते हैं प्रभु की भक्ती करते हैं और बहुत अच्छा वातावन और बहुत अच्छा माहौल यहां में देखने को मिलता है को जाले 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 ऩलंड यहां आपeeee कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर को कि अ.. कि अ.. अह कि अ.. बज़ को रसते बाते हैं अज़ कि अगधन की यहा है अज़ कि अ.. अगर लुट कर दो करए़ ऑन सेटनी से और रिक से रटनाम का वपके ऐसम तरे और बाहरनां जे कंपcentर ने जेगाय test ज verder कर से लेंसे को ऌर एं धर खो जो जो ज烦ो जदी घ российम ने लेना जे को जोर ज एंग को ओच किस दो किसिक हुछा जो ऑजिदे को पने ढिर ऑले है तो दोस्तों यह है यहां की पूरी दिन चरिया और अब हम देखते हैं यहां किस तरह से होती है दिन की शुरुआत सबसे पहले सभी भक्तगण मिलकर के मंदिर में जाते हैं और यहां से शुरू होता है यहां के सभी भक्तगणों का दिन उसके बाद मैं सभी मंदिर में भगवान को पालना जुलाते हैं और फिर करते हैं ससान हाँ का छिए तब का दिन और ससंग खतम होने के बाद में बिलकुल ग्रामेंड तरीके से एकदम पहले के जमाने में जो गाओं हुआ करते थे उसी तरह से शुरू होता है यहां का दिन तो चलिए देखते हैं क्या विशेश है यहां के दिन की शुरू आता है क्या विशेश है यहां के दिन की शुरू आता है तो दोस्तों प्राचिन समय की वो सभी चीजें जो आज हमें अपने आसपास भी कहीं देखने को नहीं मिलती है हाथ की चक्की से आटा पीसा जा रहा है दान को ओखल में कूटा जा रहा है और चूले पर लकडियों से रोटिया बनाई जा रही है और यही पूरे गाउं का शेडियूल है सुबह की शुरुआत हर घर में इसी तरह से होती है और यहां के जो घर आप देख सकते हैं सभी गर बहुत वीशेश तरीके से बने हुए हैं मिटी से बने हुए घर हैं चट भी सबने बहूत अलग तरीके से डाली हुई है तो चलिए प्रभुजी के साथ में मुलाकात करते हैं और थोड़ी सी विशेष्टाओं के बारे में जाननी कोशिश करते हैं इस गाउं की हरे कृष्णा मेरा नाम महा हरिद्यास है मैं भी मेकनिकल और में एक जैपनी से मंट सी में आसा डिसेन इंजनियर सिक्सियस गुडवा में जॉब किया हूं अभी लंदग्रा में लगवग साड़े चार साड़े चेज साल दे रहा हूं अभी मैं आप लों को यह बताना चाहता जो सिटी चोड़के इतनी सारी बक्त यहां पर क्यों रह रहे हैं जैसे मेरे अपना परस्नल लाइफ को देखूंगा तो हम लोग जोहाब करते हैं एक बहुत हेक्टिक स्केडूल रहता था तो रोज का स्केडूल सुबह जल्दी उटो ऑफिस जाओ शाम को लेट आओ तो म सब्सक्राइब तो शोनग सब्सक्राइब परते हैं रुट अधैसे सी लेट की घ्रस्तों के लिए एक वंडिदा को भुटकी स्वाज करकूंदि किसटूल वक्त लोग आए अपना जो बेजिक नीट्स हैं वो सारी अपना साइको फिजिकल नेचर के अनुसार कारिय करें और फुल्फिल करें हम यहां पर सुबह से साम तक अपना जो स्केडियूल है जो मंदिर जो सुबह साड़े चार बुजे मंगल आरती जाना फिर उसके बाद करते हैं फिर शाम को दुबारा हम लोगा राती लक्ट्र बाद के तो जो चेतना की जो फरक्ता जो क्या होच्थ की आपनी बहुत लिए में बङरे में बोलते एक बहुत कंदा मौल था इस सारी चीज से शुटकारा पाने के लिए ये जो फार्म कम्वीनटी यहां पे जो नंदगराम है इस प्रकार की अलग अलग जगा पे भी हैं कॉर्म ग्राम करके आंदर प्रदेश में हैं एक माद्य प्रदेश में हैं तो बगतों लोग जो सीरियसली प्रैक्टिस करना चाहते हैं ेसे हमारा एक शिक्षा गूरु कहते हैं सवे साची प्रगू, आपको बती ही करना बती बी करना बहुत बती कर लिए थोड़ा बहुत ज़ाब कर लिया तो वह बती ही आपको बढगी करना तो प्रुब्वपात की जो दिया हुआ जो फार्म कम्यूटी में हम जोइन करें, तो उसमें फुल फ्लेज हम आपने उसमें बक्ति में लग सकते हैं, हरे कृष्णा. हम यहां पर बच्चों को अलग-अलग शिक्षा देने का प्रयास करते हैं, जिसमें तीन मुख्य शिक्षा हैं, जिसमें सबसे पहले आध्यात्मिक शिक्षा, फिर चरित्र शिक्षा और तीसरी हैं शेक्षिनिक शिक्षा. तो यहां हमने अभी अभी देखा गुरुकुल कल्चर, किस तरह से यहां पर गुरुकुल कल्चर के दोरा बच्चों की पढ़ाई की जाती है, और सिर्फ संस्क्रत ही नहीं, बलकि सभी विश्यों की पढ़ाई यहां पर बच्चों को करवाई जाती है. और आगे बढ़ते हुए हम पहुँच जाते हैं गौचारन की जमीन पे जहां यहां पाली जाने वली सबी गायों को चराने के लिए व्यवस्तित और श्पेशल जमीन है जो सिर्फ गायों को चराने के लिए सिर्फ गौचारन के लिए इस्तेमाल की जाती है तो चलिए इसके परे में थोड़ी सी जानकर रिप्राप्त करने ही कोशिश करते हैं. यह नंद ग्राम एक वैदिक प्रकल्प क्रिशी समुदाय बनाने का प्रयत्न है, जो परम पुझे शिला प्रभुपाद के निर्देशा अनुसार हम प्रयत्न कर रहे हैं, देखें, मॉडन लाइफ जो है, इट फॉस्टर सन इल्यूजन की हम बिना इलेक्टिसिटी के, बिना हॉस्पिटल्स के, बिना फ्लाइट्स के, बिना स्मार्टफोन के, वी आर डूम्ड, पर ऐसी बात नहीं है, हम यहाँ पे लगभग 80 लोग हैं, और पिछले 12 वर्षों से रह रहे हैं, और सब कुछ बहुत अच्छे से चल रहा है, इन फैक्ट, जब मैं शेहर में था, पहल पिशले 4 वर्षों में, क्या मैंने पाया, तो मुझे लगता है कि मैंने बहुत सारी वस्थूएं पाई हैं, और बहुत प्रसंन हूँ कि मैं ऐसा निर्णाय ले पाया। अभी आपने बताया कि आपने बहुत सारी वस्तू है है तो जहां तक मेरा ख्याल है वस्तू आपका मतलब होगा आध्यात्मे को पलग दियां ? या कोई भौतिक वस्तू कि का बात कर रहे हैं ? तो जिस प्रकार आप पूछ रहे थे कि क्या यहां पर वस्तू है जो नगर से भिन्न है आध्यात्मिकता तो आप अनुभव करी सकते हैं भागवान के शेविग्रा हैं और हम मंगल आरती, गुरु पूजा, भागवतम कक्षा जो प्रभुपाद के द्वारा मानक दंड तै किये गए हैं चार-पांच घंटे की जो साधना है वो हम कर पा रहे हैं भक्तों के बीच रह कर पर अलावा भी जो कॉमन विज्डम है एक शुभाशितानी है जिसका अर्थ है कि कहां रहना चाहिए वहां रहो जहां पे अच्छह अन्न है जि अच्छह जल है और साधुल संग है विलकुल तो तो शहर में आपका आगर दो लाक रुपए का भी पैकेज है तो आप अच्छह जल नहीं पी सकते हैं विलकुल से ना आप सनान का पानी है वो इकcej बहुत ही बढ़ी है और अन्न तो आप दे तो अच्छा अन है अच्छा जल है दूध है और शहर में आप देखिए स्वास भी नहीं लेने के लिए आपके पास है भले मोबाइल फोन हो सकते हैं वाशिंग मशीन हो सकती है और कार हो सकती है लेकिन साफ हवा नहीं है नहीं है विल्कुल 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 उसके लिए भी ऐसी जगह पे रहना चाहिए और बहुत सारे अभख्त भी alternate living की तरफ मुड़ रहे हैं। वाइनोट अस। हम तो प्रहुपाद ने जैसे कहा कि farms, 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 तो यह हमारा। और एक मुख्य बात मैं बोलना चाहता हूँ कि देखिए कृष्ण जो है वह गोविंद है और बल्राम जी जो दो हमारे आराध्य देव हैं वह हल्दर है तो हमारे हम हमारे बच्चों को गाय और भूमी दोनों से दूर नहीं रख सना चाहिए हमें स्वेम भी जब भूमी संबंद बना रहा है तो फिर भगवान हमें और हमारे उपर और कृपा करेंगे जैसा कि हमने आपको बताया बहुत विशेश जगह है तो यहां यह जो गाओं है यहां पर जिदनी भी खेती बाड़ी की जाती है काफी सारे highly qualified लोग यहां पर रहते हैं तो उनके द्वारा इंटिलाइज किया जता है तो उमीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना बहुत ही जादा natural तरीके से यह सभी products बनाय जाते हैं और एक बहुत ही विशेश और बहु अच्छा लेवल यहां के जो रहनेवासी हैं उनके द्वारे इस्तेमाल किया जाता है तो दोस्तों यह थे दर्शन एक बहुत ही विशेश इस्तान के नाम आपको पता है यह है नंद ग्राम जो कि गुजरात के नर्मंदा डिक्टिक में इस्तित है बहुत विशेश बहुत यहां आधुनिक्ता के नाम पर बिल्कुल कुछ नहीं है लेकिन उसके बाद भी खुशी के संतुष्टी के और प्रसनता के नाम पर एक अच्छा लेवल यहां के जो रहनिवासी है उन्होंने अच्छीव किया है भक्ति में रहते हैं साथ ही आप देख सकते हैं यहां पर श प्रभुपाज जी का जो एक सपना था कर्शी ग्राम का उस ब्याब पर पूरा यह धवलब किया हुआ है काफे सारे लोग यहां रहते हैं और बहुत अच्छा एंवार्मेंट यहां का है बिल्कुल प्राकरतिक एकदम नैच्छरल सारा एंवार्मेंट है तो आज के जो दर दिमाय कारिक्रमों के लिए देखिये हरे कृष्णा टेलिविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर करें तदा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें 766-839-839